यह कहानी एक छोटे से गांव में रहने वाले लड़के अर्जुन की है। अर्जुन के माता-पिता किसान थे और उनका जीवन बहुत ही साधारण था। अर्जुन का गांव हरी-भरी खेतों और नदी के किनारे बसा हुआ था, जहां चारों ओर हरियाली ही हरियाली थी। बचपन से ही अर्जुन को प्रकृति से बहुत प्रेम था। अर्जुन के दिन की शुरुआत सूर्योदय के साथ होती थी। वह अपनी माँ के साथ खेतों में काम करने जाता, जहां वह बीज बोने, फसल काटने और पौधों की देखभाल करने में मदद करता था। अर्जुन की माँ हमेशा कहती, प्रकृति हमारी माता है, इसकी सेवा करने से हमें हमेशा खुशी मिलेगी। अर्जुन का सबसे अच्छा दोस्त उसके गांव का ही लड़का रवि था। दोनों साथ में खेलते, पढ़ते और गांव की हर गली में घूमते। उनकी दोस्ती इतनी गहरी थी कि गांव के लोग उन्हें रामलक्ष्मण कहते थे। एक दिन अर्जुन और रवि ने निर्णय लिया कि वे नदी के किनारे जाकर मछली पकड़ेंगे। वे अपने साथ बांस की डंडी और धागे ले गए। नदी के किनारे पहुंचते ही उन्होंने मछली पकड़ने की तैयारी शुरू कर दी। अर्जुन ने धागे में चारा लगाया और उसे नदी में फेंक दिया। थोड़ी ही देर में उसे महसूस हुआ कि कुछ भारी खींच रहा है। उसने धागा खींचा और देखा कि एक बड़ी मछली फंसी हुई थी। अर्जुन बहुत खुश हुआ और उसने मछली को सावधानी से बाहर निकाला। रवि ने भी अपने धागे में चारा लगाया और नदी में फेंका, लेकिन उसे कोई मछली नहीं मिली। रवि थोड़ा उदास हुआ, लेकिन अर्जुन ने उसकी हिम्मत बढ़ाई। कोई बात नहीं, रवि, कोशिश करते रहो, तुम्हें भी सफलता मिलेगी। अर्जुन की बात सुनकर रवि ने फिर से कोशिश की और इस बार उसे भी एक छोटी मछली मिल गई। दोनों दोस्त बहुत खुश हुए और उन्होंने मछली को पानी में वापस छोड़ दिया, क्योंकि उन्होंने समझा कि मछलियों को भी जीने का हक है। शाम को दोनों दोस्त घर लौटे और अपने माता-पिता को अपने अनुभव सुनाए। अर्जुन की मां ने कहा, तुम दोनों ने बहुत अच्छा किया। हमेशा याद रखना कि प्रकृति की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। अर्जुन और रवि ने अपनी मां की बात गांठ बांध ली। वे हमेशा ध्यान रखते कि वे प्रकृति को नुकसान न पहुंचाएं। समय के साथ अर्जुन बड़ा हुआ और उसने कृषि विज्ञान में उच्च शिक्षा प्राप्त की। उसने अपने गांव में नए-नए तरीकों से खेती करने की पहल की, जिससे किसानों की आय बढ़ी और गांव का विकास हुआ। रवि ने भी अपनी पढ़ाई पूरी की और गांव में एक स्कूल खोला, जहां उसने बच्चों को शिक्षा देने की जिम्मेदारी ली। अर्जुन और रवि ने मिलकर अपने गांव को एक आदर्श गांव बना दिया, जहां हर कोई खुशहाल था और प्रकृति के साथ तालमेल बैठाकर जीता था। इस प्रकार अर्जुन और रवि ने बचपन में सीखी गई सीखों को जीवन भर याद रखा और अपने गांव की सेवा करते रहे। उनकी कहानी हमें यह सिखाती है कि यदि हम प्रकृति के साथ प्रेम और सम्मान से पेश आएं, तो हम अपने जीवन को सुखद और सफल बना सकते हैं।